नमस्कार दोस्तों, आप लोग का मैं फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। प्रधानमंत्री इंटर्नशिप योजना 2024 के बारे में हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानकारी दूंगा कि अगर आप भी सरकार की इंटर्नशिप योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा। मैं आपको सारा बात आपको बारीकी से बताऊंगा, आपको अच्छे से समझाऊंगा कि आपको कैसे पाँच हज़ार रुपया दिया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि जो भी मैं वीडियो लाऊं आपके मोबाइल पर भी आता रहे। तो चलिए आपको बताता हूं कि सरकार की जो इंटर्नशिप योजना है, आप यहां पर देख भी पा रहे होंगे स्क्रीन पर अपने कि सरकार की इंटर्नशिप योजना में 111 कंपनियां शामिल हो गई है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए, ये जो वेबसाइट आपको देखने को मिल रहा है, पेज देखने को मिल रहा है, ये फाइनेंशियल एक्सप्रेस का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर एक आर्टिकल लिखा गया है कि सरकार की इंटर्नशिप योजना में 111 कंपनियां शामिल हुई है। और यहाँ पर लिखा भी गया है कि योजना के अनुसार अभ्यर्थियों को समर्पित ऑनलाइन पोर्टल पर स्वयं को पंजीकृत करना होगा, जिससे प्रत्येक पद के लिए उद्योग में संबद्ध रिक्तियों की संख्या से दोगुनी संख्या का चयन स्वतः हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, कहीं पे स्किप नहीं कीजिएगा। हम आपको इसमें बारीकी से बताऊंगा कि इसका पोर्टल कब लॉन्च होगा, कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा, कहाँ जाना होगा, सब इस वीडियो में जानने को मिलेगा आपको। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो दोस्तों सबसे तो पहले हम मेन बात बता देते हैं कि यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है कि जिन उम्मीदवारों ने ग्रेड यानी हाई स्कूल और उससे आगे की पढ़ाई की है और जिनकी आयु 21 वर्ष से लेकर 24 वर्ष तक है, वे राइडर्स के अधीन आवेदन करने के लिए पात्र हैं। उदाहरण के लिए आप जान जाइए कि आईआईटी, आईआईएम, एनएलयू में से स्नातक और सीए, सीएमए, एमबीबीएस, बीडीएस और एमबीए जैसी योग्यता रखने वाले पात्र नहीं होंगे। साथ ही केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं के तहत किसी भी कौशल प्रशिक्षुता प्रशिक्षण से गुजरने वाले लोग अपात्र हैं। इसके अलावा जिन व्यक्तियों के परिवार के लिए परिवार के किसी सदस्य की आय आठ लाख रुपये यानी वित्त वर्ष चौबीस में यानी 2024 में अधिक है या कोई सदस्य अस्थायी या नियमित सरकारी कर्मचारी है, वे इंटर्नशिप कार्यक्रम के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये मेन बात है, इसको आपको जानना बहुत ज़रूरी था। और यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है कि योजना के अनुसार उम्मीदवारों को समर्पित ऑनलाइन पोर्टल पर खुद को पंजीकृत करना होगा, जो प्रत्येक पद के लिए उद्योग में संबंध उपलब्ध रिक्तियों की संख्या से दोगुनी संख्या को स्वचालित रूप से शॉर्टलिस्ट करेगा। यह शॉर्टलिस्ट उम्मीदवारों के प्रोफाइल, वरीयताओं और पात्रता के आधार पर होगी। एक बार जब पोर्टल उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट कर लेता है तो उद्योग या भाग लेने वाली कंपनियां सूची की समीक्षा करेगी और शॉर्टलिस्ट से उम्मीदवारों का चयन करेगी और उन्हें एक ऑफर लेटर भेजेगी। आप ये भी जानिए। और यहाँ पर लिखा गया कि भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई ने कहा कि चूँकि आर्थिक रूप से हाशिए पर पड़े अधिकांश लोग एससी, एसटी, ओबीसी समुदाय से हैं, इसलिए 50 परसेंट आरक्षण समावेशिता को बढ़ा, बढ़ावा देगा और उसके लिए एक सहायक वातावरण तैयार करेगा। सीआईआई में कार्य, कार्यकारी निदेशक कौशल ए ए और I R Saugata Roy Chowdhury ने कहा, आरक्षण का हिस्सा जोड़कर सरकार ने सकारात्मक कार्रवाई की है और जो समावेशिता को बढ़ावा देने में एक लंबा रास्ता तय करेगी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है कि प्रशिक्षुओं को हर महीने पाँच हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता मिलेगी, जिसमें से पैंतालीस रुपये सरकार द्वारा दिए जाएंगे और पाँच सौ रुपये जो है कंपनी अपने सी एस आर फंड से देगी। इसके अतिरिक्त प्रत्येक प्रशिक्षु को आकस्मिक खर्चों के लिए छः हज़ार रुपये का एक मुफ्त अनुदान दिया जाएगा, जो इंटर्नशिप शुरू करने पर मंत्रालय द्वारा वितरित किया जाएगा। तो दोस्तों आप जान गए होंगे कि जो मैं थंबनेल पर लिखा हूँ कि सरकार आपको पाँच हज़ार रुपया देगी, ये यहीं पर है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि पैंतालीस रुपये तो आपको सरकार दे देगी और पाँच सौ रुपये कंपनियाँ देगी। दोस्तों ये भी देख लीजिए कि कंपनी अपने सी एस आर फंड से इंटर इंटर्न की ट्रेनिंग से जुड़े खर्च का वहन करेगी। सभी इंटर्न को केंद्र सरकार की योजनाओं पीएम ज्योति बीमा योजना और पीएम सुरक्षा बीमा योजना के तहत बीमा कवरेज प्रदान किया जाएगा, जिसका प्रीमियम सरकार द्वारा दिया जाएगा। और यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि भागीदार कंपनियों के पास इंटर्नशिप के अवसरों को पोस्ट करने के लिए पोर्टल पर एक समर्पित डैशबोर्ड होगा, जिससे स्थान, नौकरी की प्रकृति, आवश्यक योग्यताएं और प्रदान की जाने वाली किसी भी सुविधा जैसे विवरण शामिल होंगे। योग्य उम्मीदवार पोर्टल पर पंजीकरण कर सकते हैं, जहां उनके विवरण का उपयोग रिज्यूमे बनाने के लिए किया जाएगा। वे सेक्टर भूमिका को स्थान वरीयताओं के आधार पर इंटर्नशिप तलाश कर सकते हैं और पांच अवसरों के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा गया कि सूत्रों के अनुसार इस योजना का लक्ष्य वित्त वर्ष 2025 में एक लाख पच्चीस हज़ार युवाओं को इंटर्नशिप के अवसर प्रदान करना है और इसके लिए 800 करोड़ रुपए का वित्तीय व्यय किया जाएगा। इस योजना का लक्ष्य पाँच साल की अवधि में 10 मिलियन युवाओं को अवसर प्रदान करना है। इस योजना के तहत कंपनियों की भागीदारी स्वैच्छिक है। और यहाँ पर देखिए चयनित प्रशिक्षुओं का वास्तविक प्रशिक्षण 2 दिसंबर से शुरू होगा और प्रशिक्षण की अवधि 12 महीना होगी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो प्रशिक्षण है 2 दिसंबर 2024 से शुरू हो जाएगा और अगले साल 2025 2 दिसंबर तक आपका प्रशिक्षण का करवाया जाएगा, यानी ट्रेनिंग होगा आपका।
और सूत्रों ने बताया है कि अगर 500 भागीदार कंपनियां इंटर्नशिप नहीं दे पाती है तो वे इस उद्देश्य के लिए फॉरवर्ड और बैकवर्ड वैल्यू चैन आपूर्ति कला विक्रेता में शामिल संस्थाओं के साथ गठजोड़ कर सकती है। हालांकि भागीदार कंपनियां योजना के क्रियान्वयन की देखरेख करेगी। तो दोस्तों ये जान जाइए। तो दोस्तों अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं और आपने जो मैं क्वालिफिकेशन बताएं, अगर उस क्वालिफिकेशन के अंतर्गत आप आते हैं, जो जो मैं अपर लेवल की क्वालिफिकेशन बताए हैं वो तो आप जान चुके हैं कि वो लोग अपात्र हैं। अगर आप 10वीं पास हैं और 12वीं पास हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट का भी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अगर आप इसको पूरा पढ़ना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जाकर भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप उम्मीदवार, अगर आप फॉर्म को ऑनलाइन करना चाहते हैं तो फॉर्म को ज़रूर ऑनलाइन कीजिए। बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है इस फॉर्म को भरने के लिए, क्योंकि प्रधानमंत्री या सरकार द्वारा जो इंटर्नशिप है ये स्टार्ट की जा रही है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी मैं वीडियो लाऊं आपके मोबाइल पर भी आता रहे। तो चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।